देश भर के कई राज्यों में बीते कुछ समय से कई चीजों को लेकर बहस छिड़ी हुई है। जहां एक तरफ राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में दंगे देखने को मिले, जहांगीरपुरी इलाके में हनुमान जयंती के मौके पर 16 अप्रैल की शाम जब शोभा यात्रा निकाली गई, उस दौरान देखने को मिला कि कुछ उपद्रवियों ने मिलकर हंगामा मचा दिया। दिल्ली में अब बुलडोजर अभियान को लेकर भी सियासत गरमाई हुई है, लेकिन महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में अजान विवाद को लेकर इस वक्त घमासान जारी है। जी हां, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में लाउडस्पीकर पर अजान पड़ने को लेकर सियासत दिन पर दिन गर्माती ही जा रही है। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल NEXT9NEWS में। मैं आपकी होस्ट प्रांशी राठौर। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री uddhav thackerey इस वक्त विवादों को लेकर कई बड़े और अहम फैसले लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। शिवसेना नेता संजय राउत लगातार बयान जारी कर रहे हैं, खिलाफ बोलते हुए नजर आ रहे हैं। अमरावती से निर्दलीय सांसद navneet rana और उनके पति एमएलए ravi rana के खिलाफ। दरअसल navneet rana और ravi rana इस वक्त जेल में है। 14 डेज की जुडिशियल कस्टडी में भेजे गए हैं राणा दंपति। वजह है कि किस तरीके से उन्होंने uddhav thackerey के आवास मातोश्री के बाहर हनुमान चालीसा पाठ पढ़ने को लेकर ऐलान किया था। navneet rana और ravi rana को गिरफ्तार किया गया बीते कुछ दिनों पहले ही और अब उनकी रिहाई को लेकर भी मांग की जा रही है। उनके वकील लगातार तमाम कोशिशें करते हुए नजर आ रही हैं, लेकिन इन तमाम कोशिशों के बाद भी navneet rana और ravi rana को रिहा नहीं किया गया है। इसी दौरान देखने को मिल रहा है कि कैसे नवनीत और ravi rana की बेटी, नन्ही सी बेटी जो महज 8 साल की हैं, जो यहाँ पर कई कारनामे करती हुई दिखाई दे रही हैं। हम बात करेंगे हमारे इस स्पेशल प्रोग्राम के जरिए 8 वर्षीय arohi rana के बारे में। जैसा कि हमने आपको बताया बीती पिछली रिपोर्ट में कि वह भी हनुमान चालीसा का पाठ कर रही हैं। अपने माता-पिता को जेल से रिहा कराने की उन्होंने मांग की सीएम uddhav thackerey से। शिवसेना से उन्होंने मांग की है कि जल्द से जल्द उनके पेरेंट्स को जेल से रिहा करा दिया जाए। वैसे आपको बताना चाहेंगे कि रिहाई को लेकर जिस तरीके से वकील ने सेशन कोर्ट में अपनी बात रखी, लेकिन सेशन कोर्ट ने फिलहाल रिहाई को टाल दिया है। अब अगली सुनवाई कोर्ट में शनिवार के दिन होगी दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट पर। लेकिन इससे पहले navneet rana और ravi rana की बेटी को लेकर जो खबर आई है, वकील ने जो खुलासा किया है, वकील ने किस तरीके से मांग की है बेटी को ध्यान में रखते हुए, जरा देखिए ये रिपोर्ट।
महाराष्ट्र में लाउडस्पीकर विवाद पर घमासान जारी है, जहां एक तरफ मनसे के चीफ राज ठाकरे ने अल्टीमेटम दे दिया है, कह दिया है कि यदि मस्जिदों में लाउडस्पीकर पर अजान पढ़ना बंद नहीं होता है तो वह भी मंदिरों में हनुमान चालीसा का पाठ लाउडस्पीकर पर ही करेंगे। दूसरी ही तरफ अमरावती से निर्दलीय सांसद navneet rana और उनके पति एमएलए ravi rana की मुश्किलें बढ़ती ही जा रही हैं। ये दंपति इस वक्त जेल में बंद है। निर्दलीय सांसद navneet rana इस वक्त मुंबई की भायखला महिला जेल में बंद है। वहीं ravi rana तलोजा जेल में बंद है। इस दंपति को आज भी राहत नहीं मिली है। जमानत अर्जी पर आज सुनवाई हुई। कोर्ट में मुंबई पुलिस ने इस केस में अपना जवाब दाखिल किया और अपने उत्तर में खार पुलिस ने दोनों पर दर्ज छह केस का हवाला देते हुए जमानत का विरोध कर दिया। इस मामले में दोनों पक्षों में बहस जारी है। दोनों को राजद्रोह के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। आपको बता दें, इसके अलावा एक दूसरी एफआईआर में उनके खिलाफ सरकारी काम में बाधा पहुंचाने और पुलिसकर्मियों से बदसलूकी का आरोप भी लगा है। दूसरी एफआईआर को रद्द करने की याचिका पहले ही बॉम्बे हाईकोर्ट से खारिज हो चुकी है। वहीं मुंबई पुलिस की मांग और अदालत में ज्यादा पेंडिंग केस होने के चलते जमानत अर्जी पर अब सुनवाई उनतीस अप्रैल तक के लिए टाल दी गई है। शनिवार के दिन अब इस मामले में सुनवाई की जाएगी। ही दूसरी ही तरफ वकील ने बड़ा खुलासा किया है। बता दें आपको, इस मामले में लगातार जद्दोजहद करते हुए नजर आ रहे हैं navneet rana और ravi rana के वकील। मुंबई के सेशन कोर्ट ने तारीख तय कर दी है और शनिवार के दिन अब इस मामले में सुनवाई की जाएगी। आपको बता दें, शनिवार की दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट पर इस मामले में सुनवाई की जाएगी। वहीं राणा दंपति की तरफ से एडवोकेट abad ponda पेश हुए थे। वहीं उन्होंने रखी अपनी बात, बेटी को लेकर उन्होंने बात रखी है। दरअसल navneet rana और ravi rana दो बच्चों के पेरेंट्स हैं, बेटी हैं arohi rana और एक बेटे भी हैं। navneet rana की बेटी arohi rana जो हाल ही में हनुमान चालीसा का पाठ करती हुई देखी गई, जैसा कि हमने आपको बताया बीती पिछली रिपोर्ट में। आपको बता दें, अपने पेरेंट्स के जेल से जल्द रिहा करने को लेकर वह इस वक्त प्रार्थना कर रही हैं और उन्होंने कहा कि मेरी मम्मी और पापा को जल्द ही छोड़ दिया जाए, इसलिए मैं भी प्रार्थना कर रही हूँ। अपने आवास पर नन्ही सी आरोही ने, जो महज आठ साल की हैं, वह अपने घर पर हनुमान चालीसा का पाठ कर रही हैं। अपने माता-पिता की रिहाई के लिए वह इस वक्त प्रार्थना कर रही हैं।
वहीं बेटी को ध्यान में रखते हुए अब वकील ने भी अपनी बात रखी। आपको बता दें कि abad ponda ने कहा कि ये केस बिना बात का है और राणा दंपति चुने हुए नेता, सांसद और विधायक जो हैं और कहीं नहीं भागेंगे, इसलिए उनकी आज़ादी उनसे नहीं छीनी जानी चाहिए। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा है कि पुलिस ने भी उनकी कस्टडी नहीं मांगी है, जिसकी वजह से वह अब तक न्यायिक हिरासत में है। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा है कि दोनों की आठ साल की बेटी है, दोनों पर कुछ शर्तें लगाई जा सकती हैं, लेकिन उनको आज़ाद किया जाना चाहिए। वह कहते हैं क्या मामले को कल सुना जा सकता है? इस पर कोर्ट ने हामी भी भर दी है। आपको बता दें कि navneet rana और ravi rana बेहद खुशहाल और आलीशान जिंदगी बिता रहे अपने बच्चों के साथ, लेकिन इस वक्त वह बड़ी मुसीबत का सामना कर रहे हैं। नवनीत और ravi rana की लव स्टोरी को लेकर भी खुलासे हो रहे हैं। तीन फरवरी साल दो हज़ार ग्यारह में दोनों ही शादी के बंधन में बंधे थे। योग गुरु बाबा रामदेव की उपस्थिति में दोनों ही शादी के बंधन में बंधे थे। navneet rana एक एक्ट्रेस के तौर पर भी अपनी पहचान बना चुकी हैं। एक एक्ट्रेस के तौर पर पहचान बनाने के बाद राजनीति की दुनिया में नवनीत ने कदम रखा। पति पत्नी दोनों ही मिलकर अब राजनीति में एक्टिव हैं और इस वक्त चर्चा का विषय बने हुए हैं। फिलहाल सभी को इंतजार है शनिवार के दिन का, जब कोर्ट में इस मामले पर सुनवाई की जाएगी। आठ वर्षीय बेटी arohi rana की मांग पूरी करेगी uddhav thackerey की सरकार, ये वक्त के साथ ही पता चलेगा। आप सभी ने देखा जाना कि शिवसेना नेता संजय राउत ने कई आरोप लगाए हैं navneet rana के खिलाफ बोलते हुए नजर आए हैं। फिलहाल देखा जाए तो navneet rana जो हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ने का ऐलान की, लेकिन बड़ी मुसीबत में फंस चुकी हैं और इस वक्त उन पर कई गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं। हमारे इस प्रोग्राम में इतना ही, बाकी की तमाम अपडेट्स जानने के लिए देखते रहिए next9news।